How to fix there was a problem parsing the package in Android. इस वीडियो में फ्रेंड्स हम बात करने वाले हैं, जब हम Android फ़ोन में आ, कोई एप्लीकेशन को डाउनलोड करके उसे इंस्टॉल करने की कोशिश करते हैं तो उस केस में हमारे सामने कभी कभार इस प्रकार से एरर लिख कर आता है, इस प्रकार से लिखा आता है। तो इस प्रॉब्लम को कैसे फिक्स किया जाए इस वीडियो में आपको बताऊंगा। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा और वीडियो अगर आपको अच्छी लगती है तो लाइक और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। इसमें ये लिखा है there was a problem parsing the package, मतलब इसका जो मतलब होता है जो आपका एप्लीकेशन है उसे इंस्टॉल करने में कुछ दिक्कत आ रही है या फिर कुछ प्रॉब्लम है। तो इस प्रॉब्लम को कैसे फिक्स किया जाए इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। तो चलिए इसके लिए सबसे पहले कुछ तरीके मैं आपको बताता हूँ। उससे पहले ये भी समझते हैं कि ये प्रॉब्लम क्यों आ रही है। ये प्रॉब्लम इसलिए आ रही है जो आपने एप्लीकेशन डाउनलोड की थी वो जो है उस वेबसाइट से, जिस वेबसाइट से आपने की थी वो फाइल करप्टेड वगैरह होती है एंड उस केस में हमें इस तरह का दिक्कत आता है। ये मेनली अलग-अलग तरीके से जो है प्रॉब्लम आ सकती है, अलग-अलग केसेस में आती है। तो इसके लिए आपको ये सजेशन होगा कि आप प्ले स्टोर से ही जो भी एप्लीकेशन है उसे यहाँ से ही डाउनलोड करिएगा। यहाँ से गेम्स एंड ऐप्स जो भी आप डाउनलोड करना चाहें वो यहाँ से आप कर सकते हैं। आज हम बेसिकली करते हैं कि जो है किसी थर्ड वेबसाइट से या फिर थर्ड पार्ट वेबसाइट पर जाते हैं एंड then वहाँ से जो है डाउनलोड कर लेते हैं एप्लीकेशन को। एंड बेसिकली वो डाउनलोडेड होने से पहले ही मतलब उस वेबसाइट पर जो है करप्टेड तरीके से अपलोड किए होते हैं एंड उस केस में हमें इस प्रकार की दिक्कत आती है। जब ज़्यादातर ये प्रॉब्लम मोड ए पी के में आती है जब हम मोड ए पी के वगैरह डाउनलोड करते हैं। आ, इसके अलावा कभी कभार ये भी दिक्कत आती है कि जब हम एप्लीकेशन को डाउनलोड कर रहे होते हैं तो वो एप्लीकेशन को हम बीच बीच में बंद कर देते हैं, मतलब डाउनलोडिंग हमारी कभी कभार ऑफ वगैरह हो जाती है and then on off on off करते रहने से जो हमें प्रॉब्लम दिक्कत है वो ज़्यादा हमारी हो सकती है, क्योंकि देन फाइल वो जो है डाउनलोड हो रही है वो करप्ट हो जाती है एंड देन आपको दिक्कत आती है। तो जब भी आप कोई फाइल को डाउनलोड करना स्टार्ट करो तो बीच बीच में आपको नेट कनेक्शन बंद चालू बंद नहीं करना है, या फिर उसके बाद आपको इस प्रकार की जो दिक्कत है वो आ सकती है। उसके अलावा एक और चीज़ का ध्यान रखें, जब भी आप आ, कोई ए पी के मतलब ऐप्स कोई भी डाउनलोड करें तो ध्यान में ये रखें कि वो आप ए पी के में ही फाइल फॉर्मेट में डाउनलोड कर रहे हैं। कभी कभार हम जो है ओ बी बी में डाउनलोड कर लेते हैं किसी ऐप को, देन एक्सट्रैक्ट करना वगैरह होता है, तो उस केस में आपका जो है ऐप इंस्टॉल नहीं हो पाएगा। तो जब भी आप किसी वेबसाइट से एप्लीकेशन को डाउनलोड करें तो उसके जो लास्ट में है डॉट ए पी के ज़रूर लिखा हो, इस तरह से आप चेक कर लीजिए, जिससे कि आपका जो एप्लीकेशन है वो डाउनलोड होने के बाद इंस्टॉल भी हो सके। मतलब काफ़ी बार ये दिक्कत आती है कि हम एप्लीकेशन को बहुत बड़े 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 एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेते हैं, लेकिन वो जो एप्लीकेशन होता है वो फॉर्मेट अलग होता है, उसका मतलब फॉर्मेट गलत फॉर्मेट होता है एंड उससे हमारा जो इंस्टॉलेशन है वो पार्सिंग प्रॉब्लम इस तरह से लिखा आता है। आई होप आप समझ रहे होंगे। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।